दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को तीन ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे सिक्स इस टू टू के रेशियो से stock bonus, ten is to five के रेशियो से Stock Split एंड पूरे 150% का Dividend अनाउंस कर दिया है। और साथ ही साथ में SAIL यानी कि steel authority of India limited की तरफ से एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है, उस अनाउंसमेंट को भी इस वीडियो के अंदर मैं कवर करूंगा। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो इस कंपनी ने जो है लास्ट वन ईयर के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 32% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले एक साल के हिसाब से आप कह सकते हैं डिसेंट रिटर्न्स हैं। एंड इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो 938 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। अगर डायरेक्टली हम लोग कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करी हैं। Bonus अनाउंस किया गया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर का Bonus दिया जाएगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद में आपको Stock Split दिया जाएगा वन इस टू टू के रेशियो से, जिसकी वजह से वो जो आपके दो शेयर्स हैं टोटल में चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर आप इन दोनों रेशियोज को साथ में कंबाइंड कर देते हैं तो आपको पता लगेगा आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसलिए आप इसको थ्री इस टू वन का Bonus रेशियो भी कह सकते हैं। बेसिकली आपके हर एक शेयर के ऊपर में आपको तीन एक्स्ट्रा शेयर्स दिए जाएंगे, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे चार चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड ये एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, कल के दिन में अनाउंसमेंट निकल करके आया है। तो अभी तक कंपनी ने Bonus और स्प्लिट को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करती है मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगर हम लोग बात करें स्टॉक के नाम की तो कंपनी का नाम है Capri global capital limited and इस कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 531595। अगले शेयर की बात करें तो इस कंपनी ने जो है लास्ट वन ईयर के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 253% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले एक साल के हिसाब से काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स हैं। एंड इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो 267 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। अगर हम लोग कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे Stock Split अनाउंस कर दिया है फाइव इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक स्टॉक यहाँ पे दो स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप लोग ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस Stock Split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट कंपनी ने अभी तक अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा, तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अगर हम लोग बात करें स्टॉक के नाम की तो कंपनी का नाम है United Van der Horst Limited and इस कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 522091। अगले शेयर की बात करें तो इस कंपनी ने जो है लास्ट वन ईयर के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 84% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि अगेन पिछले एक साल के हिसाब से अच्छे रिटर्न्स हैं। एंड इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो 431 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। अगर हम लोग कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने अपनी फेस वैल्यू का 150% का Dividend अनाउंस कर दिया है, जो कि 15 रुपीस पर शेयर के हिसाब से Dividend बन जाता है। यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको पंद्रह रुपए का Dividend दिया जाएगा, जो कि इसके करंट मार्केट प्राइस का भी लगभग साढ़े तीन परसेंट का Dividend बन जाता है। अपने आप में ही काफी ज्यादा अच्छा Dividend अनाउंस किया गया है एंड ये एक इंटरम Dividend रहेगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। तो अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सात फरवरी से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगर हम लोग बात करें स्टॉक के नाम की तो कंपनी का नाम है Hindustan petroleum corporation limited and इस कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है H I N D P E T R O. आप इन तीनों कंपनीज के शेयर्स को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। इनमें से आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। एंड जिन भी अनाउंसमेंट्स की एक्स डेट्स अपकमिंग में है वो जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे SAIL की, यानी कि steel authority of India limited की। तो स्टार्टिंग में ही बताया था एक काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। तो SAIL की तरफ से एक काफी बड़ी अपडेट ये आ रही है कि यहाँ पे प्रभुदास लिल्लाधर करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड प्रभुदास लिल्लाधर की जो टेक्निकल रिसर्च टीम है एंड उसकी जो वाइस प्रेसिडेंट है वो है वैशाली पारेख। अब वैशाली पारेख ने जो है SAIL यानी कि steel authority of India limited के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है। फिलहाल अभी SAIL यानी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का जो शेयर प्राइस है वो 116 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड प्रभुदास लिल्लाधर ने यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया है वो 122 रुपीस का दिया है। तो लगभग 116 रुपए से लेकर के 122 रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे प्रभुदास लिल्लाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है SAIL के शेयर के अंदर में। साथ ही साथ में प्रभुदास लिल्लाधर ने यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि 114 रुपीस का रहेगा। तो एक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ में फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है प्रभुदास लिल्लाधर ने प्रोवाइड किया है SAIL यानी कि steel authority of India limited के शेयर के ऊपर में।
अब यहाँ पे आप देख ही सकते हैं स्टॉप लॉस काफी ज्यादा छोटा है एंड यहाँ पे टारगेट आपको स्टॉप लॉस के अकॉर्डिंगली काफी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। तो काफी हाई एक्सपेक्टेशंस यही रहेंगी। ऑल ओवर अगर मार्केट यहाँ पे बुलिश मूव में रहता है तो ये जो टारगेट है आपको इसी वीक के अंदर में अचीव होता हुआ देखने को मिल सकता है, वरना यहाँ पे आप देख ही सकते हैं स्टॉप लॉस भी काफी ज्यादा छोटा है। तो अगर मार्केट हल्का बहुत भी करेक्शन के मूड में आता है तो काफी इजीली ये स्टॉप लॉस आपको हिट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। बाकी देखा जाए तो ये जो ब्रोकरेज कॉल है थोड़ा सा रिस्की रहेगा आप लोगों के लिए एंड ज्यादा चांसेस रहेंगे स्टॉप लॉस हिट होने के। बट अगर आपका विजन मिड टर्म का या फिर लॉन्ग टर्म का है तो आप इस ब्रोकरेज कॉल को इग्नोर करके SAIL इंडिया यानी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के शेयर को अभी करंट मार्केट प्राइस पर बाय कर सकते हैं एंड मिड टर्म या फिर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव वाइज इसे होल्ड कर सकते हैं। मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के अंदर में ये कंपनी का जो शेयर है आपको काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स बना करके देने का पोटेंशियल रखता है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा, अगर आपके पास में ऐसा कैपिटल है जिसकी आपको शॉर्ट टर्म के अंदर में जरूरत नहीं है एंड आपका विजन यहाँ पे मिड टर्म और लॉन्ग टर्म का है तो डेफिनेटली आपको SAIL के अंदर में इन्वेस्ट करना चाहिए mid term long term wise, and चाहे तो इस ब्रोकरेज कॉल को इग्नोर कर सकते हैं। बाकी ये टोटली आपका कॉल होगा, आपको इस ब्रोकरेज कॉल को फॉलो करना है या फिर नहीं। अगर चाहे तो SAIL इंडिया के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा, स्टॉक के ऊपर में नजर बना करके रखिएगा एंड जिस हिसाब से भी मोमेंटम आता है उस हिसाब से आप अपना डिसीजन यहाँ पे बना सकते हैं। बाकी steel authority of India limited के शेयर के ऊपर से जो भी बड़ी अपडेट आ रही थी मैंने शेयर करी, साथ ही साथ में इसके अलावा सिक्स इस टू टू के रेशियो से stock bonus, ten is to five के रेशियो से Stock Split और साथ ही साथ में 150% Dividend वाले अनाउंसमेंट को कवर किया। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.